हेलो दोस्तों, मैं RISHABH Chatterjee. आज की वीडियो में हम बात करने वाले Oppo Enco M32 wireless neckband के बारे में। तो आपको पता रहेगा कि Oppo का M31 wireless neckband available है ऑलरेडी मार्केट में, बट उसका नेक्स्ट अपग्रेड आने वाला है। तो कंपनी ने थोड़ा टीजर दिखा दिया है, फीचर्स के बारे में बताया है एंड हमको लॉन्च डेट भी पता चल गया है, प्लस थोड़ा सा कंपैरिजन भी करेंगे M31 से कैसा डिफरेंट है ये M32 model. तो वीडियो को पूरा देखिए, अगर थोड़ा सा भी यूजफुल लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल बनाए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate Rcmediahouse. And इस प्रोडक्ट का लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं अपने फोन का स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन कर लेता हूँ ताकि आपको भी दिखा सकूं जो मैं अपने स्क्रीन पे देख रहा हूँ। स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन, आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे Oppo Enco M32 है नाम, तो 31 के बाद 32, 10 मिनट्स चार्ज, 20 आवर्स म्यूजिक प्लेबैक, मतलब फास्ट चार्ज का सपोर्ट है। डिजाइन भी आप देखेंगे तो थोड़ा सा अभी चेंज हो गया। आप देखिए वो नेक बैंड वाला एरिया आप देख पा रहे होंगे थोड़ा सा थिकर कर दिया है, थोड़ा सा ज्यादा स्टाइलिश टाइप, थोड़ा डिफरेंट टाइप लुक कंपनी ने दिया है। ऑल्सो आप अगर नेक बैंड मतलब ईयरबड वाला एरिया देखेंगे तो वहां थोड़ा सा एक फिन टाइप डिजाइन दे दिया है, थोड़ा बेटर, मतलब टाइट बैठेगा उसके लिए, तो थोड़ा सा अलग है। लॉन्च डेट भी आप देख पा रहे होंगे फिफ्थ जैन ऑलरेडी कंपनी ने मेंशन कर दिया है। तो अगर आप फिफ्थ जैन पे ये वीडियो देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी अपडेटेड लिंक रहेगा, जैसे लिंक मिलता है मैं लिंक मतलब डिस्क्रिप्शन अपडेट कर दूंगा, ठीक है। फिर बैटरी लाइफ की बात करें, 28 आवर्स का क्लेम्ड है, I P fifty eight, fifty five, I P fifty five dust and water resistance है। 10 एम एम का ड्राइवर्स मिल रहा है, थोड़ा सा ज्यादा बड़ा ड्राइवर हमको इसमें मिल रहा है। ऑलरेडी हम बैटरी लाइफ के बारे में तो बात कर लिए हैं। ब्लूटूथ वर्जन 5.0 दिया है कंपनी ने, low latency transmission company claim कर रही है। अभी ब्लूटूथ वर्जन में अभी मतलब और भी लेटेस्ट है, 5.1, 5.2 भी आता है, बट इसमें अभी 5.0 ही मिल रहा है। डुअल डिवाइस फास्ट स्विचिंग, मतलब डुअल डिवाइस स्विचिंग का भी फंक्शन हमको मिल जाएगा। अभी देखिए कंपैरिजन भी कंपनी ने दिया है, तो M31 versus 32, तो बैटरी लाइफ अगर हम देखेंगे बहुत ज्यादा इंप्रूव हो गया है। ये एक चीज था जो M31 में लैकिंग था कि compare to competition battery life बहुत ज्यादा कम था, ओनली 12 आवर्स। आप देखिए अभी ऑन पार ऑलमोस्ट हो गया है, 28 आवर्स हमको मिलेगा। चार्जिंग स्पीड की बात करें तो 10 मिनट्स चार्ज करेंगे तो आगे 3 आवर्स चलता था, अभी 10 मिनट्स चार्ज करेंगे तो 20 आवर्स चलेगा। ह्यूज इंप्रूवमेंट, ऑलमोस्ट 6 टाइम्स से भी ज्यादा चलेगा अभी। आईपी रेटिंग के की बात करें तो आगे I P X five रहता था, अभी I P fifty five, तो वो भी थोड़ा इंप्रूव हो गया है। ब्लूटूथ वर्जन जैसे कि बोला अभी भी सेम ही रख रहे हैं। ड्राइवर साइज की बात करें तो अभी आगे 9.2 mm का था, अभी 10 mm का कर दिया है, बड़ा है। तो अभी बैटरी लाइफ तो हमने बात कर लिया है। फुल चार्ज कंपनी क्लेम कर रही है zero to hundred percent thirty five minutes में हो जाएगा, विच इज गुड। ऑल्सो आप देखिए जो डिजाइन है चार्जिंग का, मुझे लग रहा है टाइप सी ही होगा, बट कहीं मेंशन नहीं किया, बट टाइप सी ही लगना लग रहा है मुझे। Battery life 28 hours, okay. Dynamic driver, independent bass chamber design, pure and deep bass, okay. Independent bass chamber करके कंपनी क्लेम कर रही है। नॉइस कैंसलेशन ड्यूरिंग कॉल, तो थोड़ा सा आपको कैंसलेशन बेटर रहेगा, मतलब जब भी आप कॉल करेंगे थोड़ा क्लियर रहेगा। थ्री बटन डिजाइन हमको इसमें मिलता है, press once, play and pause, answer call, press three times activate the voice assistant, press and hold for two two seconds, decline a call, okay. तो ये सब फंक्शनैलिटी आपको मिल जाएगा उस बटन से। Smart seamless switching between two devices, तो ये हमने आगे भी देखा, दो डिवाइस आप स्विच कर पाएंगे। I P fifty five water, okay. Automatic play and pause, ये क्या फीचर है? तो जब भी आप ईयरबड्स को, मतलब वो मैग्नेटिक राइट रहता है, तो जब भी आप क्लिप करेंगे तो पेयरिंग चले जाएगा, जब भी आप खोलेंगे तो ऑटोमेटिकली पेयर कर लेगा, एंड प्ले एंड पॉज भी कंपनी बोल रही है होगा, सो दैट इज गुड। 33 ग्राम्स का वेट है। अनबॉक्सिंग भी थोड़ा कंपनी ने ऑलरेडी दिखा दिया है बॉक्स कैसे रहेगा, तो आपको केबल मिल जाएगा, एक्स्ट्रा जो टिप्स रहता है साइजेस, एंड हमारा मैनुअल एंड नेक बैंड। तो यही पूरा इंफॉर्मेशन था। लॉन्च डेट भी हमको पता है। प्राइसिंग की बात करें दोस्तों तो कंपनी ने अभी तक कहीं भी आप देखा होगा मेंशन नहीं किया, बट मुझे मोस्टली लगता है बिटवीन 1500 से 2000 के बीच ही होना चाहिए, क्योंकि कंपटीशन को देखिए ये जो फीचर मिल रहा है बिटवीन 1500 2000, अगर ज्यादा कॉम्पिटिटिव करना चाहते तो 1000 टू 1500 भी हो सकता है। सो मैक्स रेंज अगर हम देखें बिटवीन 1000 टू 2000 ही आना चाहिए, क्योंकि फीचर्स जो भी है तो देखने से तो वैसे ही लग रहा है। बट आप बताएं आपको क्या लगता है प्राइसिंग क्या होगा, कमेंट सेक्शन में बताइए जरूर। एंड वीडियो अगर थोड़ा सा भी यूजफुल लगा तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टा पे फॉलो कीजिए at the rate R C media house. आज के लिए इतना सा दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe. And by the way, happy new year to all of you.